हुआ है । तो है लिए फ्र पॉन में आपको क्या जाहिए गडिस्लेइ चाहिए और साथ में फाइज भी चाहिए या फिर तगणा वाला फर्स चार्जिक जाहिए या फिर डिजाइन भी बेटर चाहिए सब कुछ मिलें इंफिनिक्स नोड़ पूर्ट इस वीडियो में फोन का जो बोक्स है ना लाइप दिखाने वाला हूँ और लगबग सारे फीचेस में आपको बताने वाला हूँ तगरा-तगरा फीचेस आपको इस स्ट्रीज में मिलेगा वैसे बतातु है चाइर फोन-पोन आपको मिलने वाला है तो दिल थाम की विडियो एंड तक देखो सारे फीचस में आपको वान बटाऊंगा और भाई कब लोग ओर ओपी से ली ओभी बताऊंगा बाल दब लोग डेट भी बताने वाला हुट वीडियो काफी इंडरस्टिं सा होने वाला है चलिए स्टार गरते विडियो उससे पहले फटाफ़ से य कंफर्मेसं था कि नोट फोर्टी स्रीज भाई ओफिसेली लोंच हो रहा है और लोंच डेट भी मुझे बता दिया गया है तो मैं आपको शेर करूंगा भाई टेंसन मतलो लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दू इस रिज में आपको चार फोन मिले वाला है जैसे मैं आपक जो की प्रो प्लस करके आ रहा है तो फोन के बार में बताने से पहले मैं आपको थोरा सा याद दिलाना चाहाँगा नोट थर्टी सी जो आया था भाई लास्ट एर इंडिया पर उसका अन्बोक्सिंग में ने किया था चैनल पर वीडियो है जाके देख सकतो तो उस फोन में दोस्तों आपको फीचर्स काफी बढ़िया दिया गया था और 15,000 के आसपास के में आया था डाइमेंड सीटी 6080 चिपसेट के साथ आया था और साथ में बाइपास चार्जिंग टेक्नोलोजी दिया था 45 वाट का जो कि उस वज़द में कोई भी फोन में नहीं था बाइपा तो कर दोस्तों दिखाने बाला हूं बोक्स जो कि भाई लिखो के आचुका है यहाप याप इसक्रीन में देख सेकतो बोक्स में भी नाम लिखा है और फोन का जो कोबर है प्लास्टिक का वहां पर भी नाम लिखा है Note 40 Pro Plus अब भाई फोन का box देखके और फोन भाई cover में लिप्टा हुआ है तो वो देखके आप सबसे पहले कौन सा चीज गेस की हो comment करना मैं जो गेस किया था न भाई यहाँ पर जो display आपको मिलेगा ओर curve display मिलेगा जी हाँ सही सुना भाई क्योंकि देख सकतो आप यहाँ पर curve type का पंडी जो है लिप्टा हुआ है तो फोन में आपको curve display मिले वाला है curve display का मतलब होता है AMOLED display मतलब इस फोन में आपको AMOLED display मिलेगा 120 Hz का आपको refresh rate मिलेगा और पंचोर भी आपको मिल जाएगा दोस्तों मतलब डिस्पले का काफी बढ़िया होने वाला है और AMOLED display में आपको बताई है in display fingerprint sensor भी रहता है तो इस फोन में भी आपको in display fingerprint sensor भी मिलेगा और उसके बाद दोस्तों box में थोरा सा ध्यान से देखो यहाँ पर wireless charging के बारे में भी बात किया है और all round charge के बारे में भी बात किया है मतलब phone में आपको जो charger मिलेगा वो 100 watt का मतलब 100 watt का charger दिया जाएगा जो की all rounder एक charging technology के साथ आएगा 2.0 और wireless charger के भी support मिलेगा जैसिक मैं आपको बताया भाई 50 watt का वो wireless charger होगा फोन का जो लूक है वो मैं आपको दिखा देता हूँ यह आप देख सकतो भाई यह है इंफिनिस का note 40 pro का लूक जो की भाई लिख होके आ चुका है और यह design कुछ मिलता जूलता है इंफिनिस का 030 का जैसे यह थोरा सा difference है camera middle बगरा में अब यहाँ पर मुझे लग रहा है साइड लेदर और ग्लास दोनों आपको बेक साइड में मिलने वाला है जैसे कि 030 स्रीज में आया था और यहाँ पर बेक साइड का camera middle golden type का आपको color में देखनों को मिलेगा जैसे कि 030 स्रीज में आपने देखा था और थोरा सा ध्यान देना यह जो डिजाइन में आपको दिखाया ना यह भाई note 40 pro plus का नहीं है यह note 40 pro का लिख होके आया है दोस्तो pro plus का जो है वो निकल के नहीं आया है latest variant आपको मिलेगा और XOS 14 भी आपको मिलने वाला है और यहाँ पर सुनने को मिल रहा है कि भाई कुछ लीक आ रहा है कि भाई जो प्रो प्लस वाला होगा ना नोट 40 pro plus की बात कर रहा हूँ वहाँ पर MediaTek Dimensity 8200 या फिर 8300 ऐसा कुछ चिपसेट आपको मिलेगा जो कि फ्लाक्सिब लेवल का चिपसेट है दोस्तों बंदब यहाँ पर 5G तो यूज करोगे और लोंज डेट यह वीडियो देखके आपको बता चल जाएगा जो की इंफिनिक्स ग्लोबल की तरब से भाई ओपिसेली अपना इंस्टाग्राम एकाउंट में मतलब पोस्ट किया गया है और लोंज डेट देख सेक तो भाई अठरा तारिक है मतलब इस मेने में अठरा त अगर इंदिया था लोंज डेट कन्फर्म होता है तो भी मैं आपको बताऊंगा और अन्बोक्सिंग तो आपको मिलेगा ही मिलेगा जब इंडिया पे लोंज होगा तो भाई चेनल को जरूर से सब्स्क्राइब कर लो सारे अपडेट आपको मिलता रहेगा अच्छ लेगे वीडियो तो लाइक करना और जाते जाते भाई चाहो तो ये वाला इंपर्मेशन देख सकतो या फिर वीडियो भी चेकाउट कर ले ना दोनों वीडियो फार हुए मिलते नेक्सकों इंट्रेस्टिंग वीडियो मैं तब तक लिए स्टेड यून कीप वाचिंग